नमस्कार, आपका NewsClick में स्वागत है। मैं हूं मुकुंद और अभी आंदोलन, किसान आंदोलन सत्तर दिन क्रॉस कर चुका है और इस आंदोलन में लगातार जिस तरह समाज के हर तबके की भूमिका बढ़ती जा रही है, उसमें सबसे अग्रणी भूमिका में महिला किसान आगे नेतृत्व करने की भूमिका में दिख रही है। इस पूरे आंदोलन के में haryana, पंजाब जिस तरह से सबसे अग्रणी शुरुआत से आगे रहा है, उसमें खासतौर से जिस तरह महिलाओं की भूमिका पिछले दिनों लगातार बढ़ती जा रही है और जिस तरह खाप पंचायत की भूमिका भी एक तरह से बढ़ रही है, इन सभी सवालों पर बात करने के लिए हमारे साथ haryana में मशहूर महिला एक्टिविस्ट जो महिला अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ती रही हैं और इन, इनका संघर्ष खाप के खिलाफ भी बहुत जिन्होंने इनको पहचान दी थी अलग एक, और ऊपर से राष्ट्रीय खिलाड़ी भी रही हैं। इन सभी मुद्दों पे हमारे साथ बात करने के लिए jagmati sangwan जी हैं। आइए उनसे बात करते हैं किसान आंदोलन, महिलाओं की भूमिका और उनके सवालों को लेकर। जगमती जी, पहला सवाल, जिस तरह से अब एक आंदोलन का इस पड़ाव पर जिसे हम देख रहे हैं, जो महिलाओं की भागीदारी लगातार बढ़ती जा रही है, इस आंदोलन में महिलाओं की भूमिका को लेकर आप किस तरह से उनका योगदान और उसके नेतृत्व की भूमिका कई जगह दिख रही है, उसको आप कैसे देखती हैं?
हम्म। जैसा आपने कहा कि इस पड़ाव पे, किसान आंदोलन के इस पड़ाव पे महिलाओं की बढ़ी हुई भूमिका बहुत ज़्यादा विजिबल है, नज़र आ रही है। तो ये असल में इसको आ, आ, मतलब कॉन्टेक्चुअलाइज करना चाहें, असल में haryana के संदर्भ में देखें या पूरे देश के पैमाने पे देखें, जो खेती बाड़ी का काम है उसका मतलब सत्तर प्रतिशत हिस्सा जो है वो महिलाएं करती हैं। और ये ग्लोबलाइजेशन की प्रक्रिया से जो खेती बाड़ी में जो संकट आया है, उस संकट की मार भी जितनी तीखी उनके ऊपर पड़ती है और जितना नज़दीकी से वो उसको रसोई में महसूस करती हैं, उसका एहसास करती हैं, तो वो उनके अंदर आक्रोश भी उतना ही गहरा है। ये अलग बात है कि हमारे यहाँ का जो सामाजिक वातावरण है, उस सामाजिक वातावरण में उनके पास अभिव्यक्ति के मौके बहुत कम हैं। अब ये जो आंदोलन चला है, इस आंदोलन ने उन तबकों को जिनके अंदर ये आक्रोश इतना गहरा और इतना तीखा था, तो ये आंदोलन भले ही आर्थिक मुद्दों के ऊपर है, लेकिन इसने सामाजिक स्तर पे उन तबकों को भी बहुत बड़ा अभिव्यक्ति का एक मौका दिया है और वो मौके का, का प्रयोग जो है वो ये महिलाएं कर रही हैं। और हमने देखा ये कि 26 तारीख को जब किसान आंदोलन के द्वारा गिरफ्तारियों का आह्वान किया गया था, तो जिस मोर्चे पे, रोहद मोर्चे पे हमारी उस दिन ड्यूटी थी, और 26 तारीख को गिरफ्तारियों के लिए जो किसानों के अंदर इतना व्यापक अभियान चलाया था वो बहुत कम संख्या में आए थे, लेकिन महिलाएं जो हैं उमड़ घुमड़ के आई थी उस दिन भी। और जैसे मतलब वो आदमी थे वो इधर उधर कोनों में इधर उधर खड़े खड़े हो रहे थे, क्योंकि तब तक पंजाब वाला भी ये पूरा हुजूम जिस तरह का उमड़ के आया है वो उतना आया नहीं था 26 तारीख को। तो।
वहाँ पे जब आगे बढ़ने की बात हुई तो महिलाओं ने जिस तरह से मोर्चे के अंदर अपनी भूमिका मतलब अख्तियार की तो फटाफट पुलिस के साथ और उनके साथ झड़प में तो पहले ही दिन जो है महिलाएँ तो हरभजन मान की जो सबसे पॉपुलर वीडियोस हैं उनमें haryana की महिलाओं की वो क्लिक्स जो हैं वो देखने को मिलती हैं। तो इसी वजह से एक तरफ तो आप देखेंगे कि haryana कहता कि देशम देश haryana जी दूध दही का खाना, और दूसरी तरफ जो दूध दही को पैदा करने वाली हैं उनका मतलब अबव सेवेंटी परसेंट तो खून की कमी का शिकार हैं, अनीमिक हैं वो। वो एन एफ एच एस की जो अभी रिपोर्ट आई है उसमें haryana की महिलाओं का और कुपोषण का जो है बहुत ही बदतर स्थिति को वो इंडिकेट करती है। तो ये जो आ, मतलब वो जितना मेहनत करती थी और जो उनको उसका मतलब मिल नहीं रहा पूरा, और जिस तरह का संकट पूरे समाज में देखने को मिलता है, उसका सबसे शिद्दत से एहसास करने वाली ये महिलाएँ ही हैं असल में। और जैसे ही उनको मौका मिला है, जैसे ही उनको मतलब घर वालों की तरफ से, समाज की तरफ से ये पूरी इजाज़त मिली है, तो उन्होंने इतनी तेज़ी के साथ वो स्किल्स हासिल की हैं जिन स्किल्स की आंदोलन के अंदर ज़रूरत पड़ती है। मसलन वो नारे लगाने में भी हैं, वो जो हैं ट्रैक्टर चलाने में भी हैं, हर तरह से वो अपने आप को इक्विप कर रही हैं इस भूमिका के लिए बहुत तेज़ी के साथ। लेकिन अभी भी जो व्यापक शहरी जो कम्युनिटीज़ हैं हमारे यहाँ की, जिसको मतलब एक सिविल सोसाइटी की भूमिका अदा करने वाला तबका कहते हैं, तो कंपैरेटिव टर्म्स में देखें तो वहाँ पे ये सक्रियता थोड़ी सी कम है। और इसी तरह से गांव के अंदर भी अगर देखें तो जो लैंडलेस कम्युनिटीज़ हैं, मतलब उनकी महिलाओं की पंजाब से बहुत अच्छी भागीदारी है। और जैसे ये जो जोगिंदर सिंह का जो ऑर्गेनाइजेशन है उग्राहान उग्राहान उसमें फोर्टी परसेंट महिलाएं हैं और उन महिलाओं में हमने ये देखा कि सब तबकों की महिलाएं हैं। लेकिन haryana में अभी तक थोड़ा सा लैंडलेस कम्युनिटीज़ की जो महिलाएं हैं वो अभी भी उतनी बड़ी संख्या में इसमें शामिल नहीं हैं, जिसको हम सचेत प्रयास से हमें शामिल करना पड़ेगा। जहाँ तक नौजवान लड़कियाँ हैं, नौजवान लड़कियाँ जो किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जिनका ऑर्गेनिक लिंक है कुछ, वो इसके अंदर सक्रिय हैं, या जिनके परिवार के सदस्य खुद जो हैं वो किसी तरह से मतलब बहुत डीपली इन्वॉल्व हैं, तो वहाँ से नौजवान लड़कियाँ भी आ रही हैं। और इन नौजवान लड़कियों ने भी मतलब जिस तेज़ी के साथ मतलब ये जो नेतृत्वकारी भूमिका मतलब ग्रहण करी है, कहीं पे वो जहाँ भी मोर्चे पे है, जहाँ पे भी वो आ, मतलब टोल के ऊपर है, तो वो अपनी उपस्थिति को बहुत तेज़ी से दर्ज करवाती हैं वहाँ पे भी। तो ये हम कह सकते हैं कि बड़ा हिस्सा जो है वो महिलाओं का विमेन एज फार्मर वो अंदर से उसी उसी आ, आ, मतलब जज्बे के साथ इसके अंदर शामिल हैं। और हमें ये लगता है कि भले ही ये जो आंदोलन है ये सामाजिक मुद्दों न आर्थिक मुद्दों के ऊपर केंद्रित है अल्टीमेटली, परंतु सामाजिक स्तर पे एक बदलाव के लिए बहुत ही उपजाऊ जमीन जो है वो इसने तैयार की है।
जैसे आपने कहा था, मुझे याद है पिछले चुनाव में भी जब मैं आया था रोहतक, आपसे बात हुई थी, आपने कहा था इस खट्टर सरकार को सबसे पहले महिलाओं ने ही झुकाया था। इस आंदोलन में भूमिका जो आप बता रही हैं वो है इनकी सक्रिय, उसके बावजूद जो इनके मुद्दे हैं, हाँ। चाहे ज़मीन पे मालिकाना हक के हों या दूसरे मुद्दे जो इन पे जो खेती बाड़ी काम करते लेकिन अधिकार अभी भी नहीं है, लेकिन इसके साथ साथ ये विरोधाभास भी है जो इस आंदोलन पे नेतृत्व में महिलाएं दिख रही हैं। छब्बीस जनवरी की ट्रैक्टर परेड में महिला सबसे आगे रही थी और ट्रैक्टर चलाते हुए दिखी थी। ये दोनों चीज़ जो विरोधाभासी हैं, एक तो ये आंदोलन सबसे सक्रिय हैं इनके, लेकिन इनके मुद्दे नहीं दिख पा रहे, इसके क्या कारण है? दूसरा, जिस तरह से पुरुष समाज ने इनको आंदोलनों में आगे किया, बल वो हो सकता है किसी और कुछ और वजह भी रही हो, लेकिन जिस तरह से आगे किया, क्या लगता है आगे चल के इस आंदोलन के बाद समाज में के अंदर भी या परिवार के अंदर भी महिलाओं को ट्रैक्टर की स्टीयरिंग तो वहाँ दी, क्या अपने घर की स्टीयरिंग भी महिलाओं के हाथ में देंगे ये?
देखिए, जहाँ तक उनके अपने जो सरोकार हैं, इसमें इतनी बड़ी चढ़ी भूमिका होने के बावजूद भी आज भी जो लैंड ओनिंग ऑनर की तरह से अगर महिलाओं की बात करें तो वो केवल मतलब तेरह प्रतिशत महिलाएं हैं जो थोड़ा बहुत जिनके उसमें ज़मीन है हिस्से में। और इसी वजह से हम यहाँ पे जो बातचीत करते हैं तो अपने विमर्श में एक हमारे यहाँ एक टर्म निकल के आई है कि वो ना मतलब एक जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट लगता है ना, आ, मतलब आपके किसी कर्जे के ऊपर, इसी तरह से कंपाउंड घाटा जो है वो इन महिलाओं को हो रहा है, क्योंकि वो ज़मीन की मालिक नहीं है, तो उसको जो छः हज़ार रुपये जिसको आ, सरकार बहुत ज़्यादा जिसकी वो करती है, आ, अपनी बोस्टिंग करती है, वो छः हज़ार रुपये उन महिलाओं को नहीं मिल रहे हैं। जो लोन्स जो अलग अलग तरह की स्कीम्स के अंदर जो होते हैं वो उनको नहीं मिल रहे हैं। अनेकों मतलब फीमेल हेडेड फैमिलीज़ हैं, विडोज़ की संख्या haryana में सेंसस को कंसल्ट करें तो मेरे ख्याल से सेकंड नंबर पे सबसे ज़्यादा है। आ, लेकिन क्योंकि उनके नाम वो ज़मीन नहीं है तो उनको भी विमेन हेडेड फैमिली होने के बावजूद भी वो जो लाभ मिलने चाहिए वो उस तरह के, कहने का मतलब ये है कि जो भी वेलफेयर स्कीम्स जो बनाई हुई हैं थोड़ी बहुत भी जो फार्मर्स के लिए, क्योंकि वो ऑनर नहीं है उसकी ज़मीन की तो उनका लाभ उनको नहीं मिल रहा उस तरह से।
हाँ, और इस आंदोलन में हमें ये बात बहुत अच्छी लगी कि ये इश्यूज जो हम थोड़े बहुत उठा रहे थे इस दौरान, तो 18 जनवरी को जो है महिला किसान दिवस जो आह्वान किया मनाने का, तो उस दिन हमने ये देखा कि जितने भी प्लेटफॉर्म्स थे, जितने भी बॉर्डर्स थे, उसमें मतलब ये मुद्दे जो हैं ये विमर्श का केंद्र बने। और अभी भी हम तो जहाँ पे भी बात करते हैं, जो थोड़ा बहुत संगठित उस क्षेत्र से जो महिलाएं हैं, हम ये बात करते हैं कि बिल्कुल सबसे पहला हमारी मांग है कि तीन kale kanoon रद्द हों और ये जो एमएसपी का जो है इसके ऊपर मतलब लागू किया जाए जैसे किसान चाहते हैं उस भावना के अनुरूप। और उसके बाद एक संसद का सत्र जो है वो पूरा खेतीबाड़ी और कृषि से संबंधित मुद्दों पे बुलाया जाना चाहिए। और उसके अंदर हम ये समझते हैं कि ये मुद्दा भी पूरे विस्तार से डिस्कस होना चाहिए कि हिंदू सक्सेशन एक्ट जिसके तहत महिलाओं को प्रॉपर्टी राइट्स मिले थे, लेकिन वो प्रॉपर्टी राइट्स आज सत्तर बहत्तर साल की आज़ादी के बाद प्रौढ़ावस्था में हमारी आज़ादी पहुंच गई देश की, लेकिन आज तक वो अगर दस बारह महिला प्रतिशत महिलाओं को अगर वो मिलता है उसका लाभ उस कानून का, it's just ignorable. ये तो बिल्कुल ऐसा छोटा अंश है उसका जो लागू हुआ है, पर ये इसकी तहकीकात की जानी चाहिए कि जो हक आपने उनको दिया था उनको उसकी ज़रूरत थी विकास में, और लेकिन वो उनको मिला नहीं, मतलब आपके कानूनी प्रावधान के बावजूद। तो इस सत्र के अंदर इसके ऊपर भी पूरा रणनीतिक तरीके से बातचीत होनी चाहिए कि इतना हमने अचीव किया सत्तर बहत्तर साल में, ये हमारे अनुभव हैं, इस वजह से वो अचीव कर नहीं पा रहे, उनका मालिकाना हक जो है प्रॉपर्टी के अंदर। और इसको अगर हमें तेजी के साथ अब आगे बढ़ाना है तो हमें मतलब पाँच साल में, दस साल में बिल्कुल समयबद्ध तरीके से, टाइम बाउंड तरीके से उन चीज़ों को जो है लेना होगा, नहीं तो ये जो वायलेंस है महिलाओं के साथ जो चलती आ रही है इस देश के अंदर, वो वायलेंस जो है उसको मतलब ठीक है हम उसके जो आ, वो जो है ना मतलब फ्रिंज एलिमेंट्स उनके साथ तो संघर्ष आंदोलन करते रहते हैं, रूट कॉज जहाँ पे हैं वहाँ से उसको रूट आउट नहीं करते हैं आप, तो ये वायलेंस जो है आज निर्भया, कल को दूसरी निर्भया, कोई मतलब ये चलता ही रहेगा ये सिलसिला। तो हम ये जो कंसर्न्स हैं विमेन एज फार्मर हमारे, हम जो संगठित आंदोलन से जो महिलाएं हैं वो सचेत रूप से इनको मेन स्ट्रीम के इश्यूज की तरह से इस डिस्कोर्स के अंदर शामिल करवाने की निरंतर कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ये सही है कि उनका बिल्कुल अंश मात्र हिस्सा जो है वो इस डिस्कोर्स के अंदर अभी जो है सिंक कर रहा है। लेकिन हमें ये लगता है कि अभी आंदोलन चलेगा, अपनी बुलंदियों पे आएगा और जब ये मतलब सफलता की तरफ जाएगा तो निश्चित रूप से सफलता की तरफ ये आंदोलन तभी जाएगा जब सभी हिस्सों की जो एस्पिरेशंस जो हैं वो उन कंसर्न्स में शामिल होंगी और उनकी भागीदारी भी उसी रूप में होगी, चाहे वो लैंडलेस कम्युनिटीज़ हैं, चाहे वो हमारी सिविल सोसाइटी है, चाहे वो महिलाएं हैं इस देश की, वो सब एक बड़ा जन आधार जब इसका आंदोलन का और बनेगा, लगता है कि सरकार तब घुटने टेकेगी।
दूसरा इसमें अभी जो आप कह रही थी उसी के हिसाब से, जैसे अभी तक आंदोलन में आप कह रही हैं जो उनके आपको उम्मीद है भविष्य में महिलाओं के लिए समाज बेहतर होगा इस आंदोलन की नींव पे, लेकिन एक तस्वीर जो हम सबने देखी सबको लगा, जैसे जब पिछले साल भी हमने बात की आपसे, एक साल पहले की जस्ट बात है, आप खाप पंचायत के खिलाफ पिछले आपका संघर्ष की, जितना संघर्ष आपने किया शायद ही किसी ने किया हो, पुरुष प्रधान बंद समाज में खाप की एक भूमिका बड़ी रही। अब उसी खाप पंचायत में हमको jagmati sangwan जाती हुई लगातार दिख रही है। इस आंदोलन ने ऐसा क्या किया जो जो समाज या जो एक तबका समाज का महिलाओं के अधिकारों पर लगातार हमले कर रहा था और जो लोग उसके खिलाफ लड़ रहे थे वो दोनों एकजुट होकर एक साथ लड़ने का आए हैं और वो भी उनके जो उनके खिलाफ था महिलाओं के, वो महिलाओं का नेतृत्व स्वीकार कर रहा है। इसने ऐसा क्या किया?
देखिए, हमारा हमेशा ये जो खाप पंचायत है या कास्ट पंचायत जो हैं, उनसे हमेशा यही अपील रही थी कि आप जो है ये जो जातिवादी जो मुद्दे हैं या अप्रोच हैं, पर्सपेक्टिव्स हैं चीज़ों को देखने के, उनमें एंटर करने के, उनसे पीछा छुड़ा के और आपके जो आ, मतलब रोजी रोटी से जुड़े हुए जो मुद्दे हैं, आपकी खेती बाड़ी के अंदर संकट है, आपके बच्चों को जो है शिक्षा नहीं मिल रही है, रोजगार नहीं मिल रहा है, आपके यहाँ पे लड़की भ्रूण हत्या की वजह से उनकी शादियाँ नहीं हो रही हैं, इन मुद्दों पे आपको आगे बढ़ के आ, मतलब संघर्ष और आंदोलन खड़े करने चाहिए। हम हमेशा हमारा जो उनसे मतलब एक स्ट्रगल भी रहा, उसके साथ साथ एक संवाद भी रहा है और उस संवाद में निरंतर हमने इन चीज़ों को परस्यू किया है कि आप ये मुद्दे उठाएं और फिर देखें कि हम सारे बहन भाई इकट्ठे होके किस तरह से मतलब ये जो जन विरोधी सत्ता एक बनती जा रही है यहाँ पे, उसके मंसूबों को विफल करेंगे। तो ये असल में वही मुकाम है एक जहाँ पे हमारे खेती बाड़ी का संकट जो कि मतलब कॉरपोरेट सेक्टर जो आज तक केवल इस सेक्टर को नहीं खुलवा पाया था अपनी इच्छा अनुरूप, और अब मतलब एक विश्वासघात की तरह से कोरोना की महामारी के दौरान जिस तरह से चोर दरवाजे से इस इन तीन काले कानूनों को थोपा गया है, वो एक तरह से वो कॉरपोरेट सेक्टर के लिए हमारी खेती बाड़ी के इसको खोलना है। और इस खोलने के विरुद्ध अगर वो खड़े हुए हैं तो इस मुद्दे के ऊपर निश्चित रूप से ये हमारे सभी समाज के तबकों के मतलब खाद्य सुरक्षा का सवाल है। ये हमारे मतलब एज उपभोक्ता अगर इस इशू के साथ मैं अपना रिलेशन देखूं तो वो मेरी जीविका से जुड़ा हुआ सवाल है। तो ये क्योंकि तमाम आबादी के हिस्सों के सरोकार के सवाल हैं, तो निश्चित रूप से इसमें हम इस मुद्दे के ऊपर एक दूसरे के साथ बिल्कुल कंधे से कंधा मिला के लड़ेंगे और सफलता भी हासिल होगी।
जैसे आपने अभी एक पीडीएस का सवाल उठाया, बार बार आंदोलन में नेता उठा रहे हैं और आप लोग भी बार बार उस पीडीएस के सवाल को ले रहे हैं, लेकिन आपको ऐसा क्यों लगता है जो पीडीएस से ख़त्म हो जाएगा? जबकि पीडीएस एक अलग कानून है जिसको सरकार ने भी मंत्री उसको लगातार बता रहे हैं, उससे हम कोई छेड़छाड़ नहीं कर रहे। आपको ऐसा क्यों लग रहा है ये किसान आंदोलन, किसान कृषि कानून नए आए हैं, ये आपके पीडीएस पे हमला होगा?
देखिए, ये जो तीनों कानून जो हैं वो उनके उनका ना जुड़ाव है, वो अलहदा अलहदा नहीं है एक दूसरे से। और इस देश के अंदर जब खाद्य सुरक्षा को इंश्योर किया गया था, जब हम दूसरे देशों से अनाज लेके आते थे, उसके बाद ये पूरा तंत्र जो खड़ा किया गया फूड सिक्योरिटी का, उसके अंदर किसानों को एमएसपी देना, उनको सब्सिडीज देना, उनको मतलब खाद पे, बिजली पे, पानी पे, ताकि वो अनाज पैदा करें और मतलब अपने प्रॉफिट मोटिव से फसल पैदा करने की बजाय वो इस देश के लिए अनाज पैदा करें, जिससे देश की जो स्वाभिमान है वो भी बचे और भूख भी यहाँ से बचे। तो वो जो किसानों को ये सब्सिडाइज करना, मतलब खेती बाड़ी को, उसके साथ उसको जो अनाज को खरीदना और सब्सिडी देकर जो लैंडलेस कम्युनिटीज़ हैं हमारे यहाँ की, उनको पीडीएस के माध्यम से वो अनाज मुहैया करवाना। तो ये पूरा एक स्ट्रक्चर, एक तंत्र था ये कि मंडी आएंगी, उसके अंदर एमएसपी आएगा, उसके अंदर सब्सिडी आएंगी, उसके अंदर राशन डिपो आएंगे, उसके अंदर वो राशन डिपो के जो आ, आ, कम्युनिटीज़ हैं, जो बेनिफिशियरी हैं <clears throat> उनके लिए प्रोविजंस होंगे। तो ये जुड़े हुए हैं एक तरह से सारा। और अगर मतलब कॉरपोरेट सेक्टर यहाँ पे आ, मतलब खरीद करता है तो सरकार खरीद नहीं करेगी तो वो अनाज राशन डिपो पे भेजेगी कहाँ से? वो तो एक थोड़े से दिन के लिए तो वो कहेंगे कि भी हम आपको कैश देंगे, जैसे ये सिलेंडर के ऊपर दी जाती थी सब्सिडी, हाँ कैश देंगे। अब वो कितना चुपके से वो विदड्रॉ कर ली, पता भी नहीं लगने दिया किसी को कि वो सब्सिडी ख़त्म कर दी सरकार ने। और इसी तरीके से वो फिर ये राशन डिपो की जो पूरा भी सब्सिडाइज करने का जो प्रावधान है इसको भी विदड्रॉ करेंगे पूरा।
दूसरा, अब haryana से हैं आप, लगातार इस आंदोलन में पहले दिन से पार्टिसिपेट कर रही हैं लगातार। haryana सरकार की खास तौर की भूमिका पहले दिन जब 26 से पंजाब से किसान निकले थे, 26 नवंबर से, तब से अब तक आपको किस तरह से लगी कि छब, एक बार 26 को उन्होंने रास्ते जिस तरह से किसानों को रोके, उसके बाद जिस तरह से नेट बंद रहा है, नेट पूरे इलाके का, मेरे ख्याल से रोहतक का भी कुछ दिन पहले ही अभी खुला है, तो जिस तरह से सरकार का रवैया है haryana खास खट्टर सरकार का, जो एक समय खाप हितैषी होती थी, आज पूरा खाप और पूरा समाज उसके खिलाफ हो रहा है, इसको आप किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, जो haryana सरकार का इस आंदोलन के प्रति जो नज़रिया और जो रुख रहा है वो बिल्कुल राइट टू प्रोटेस्ट जो है इंडिविजुअल्स का डेमोक्रेसी के अंदर, वो बिल्कुल उसका विरोधी है, वो मानवाधिकारों का विरोधी है एक तरह से। और कभी अगर समय आया तो उन्होंने जिस तरह का सलूक किया है यहाँ पे लोगों के साथ, उन सब का हिसाब किताब भी लिया जाएगा कि उन्होंने जो सड़कें पब्लिक एक्सचेकर से बनी हुई है उनको खाइयों में तब्दील कर दिया। उन्होंने मतलब जो आंदोलनकारी थे दिसंबर के महीने में जब सबसे ज़्यादा हाड़ गलाने वाली सर्दी होती है उस समय पे मतलब हम कहेंगे पानी की तोप छोड़ी है एक तरह से, वो पानी की बौछार कहते हैं बेचारे उसको, ये तो उनकी दिलेरी है कि उन्होंने उसका भी मुकाबला किया। और अगर मतलब असल में बात करूँ तो मेरे लिए सबसे जो एंजॉइंग मूवमेंट इस <laughs> आंदोलन का था कि हम 30-35 साल से मतलब सोशल एक्टिविस्ट की तरह से अलग-अलग आंदोलनों में शामिल रहे, लेकिन ये जो बैरिकेड्स हैं मतलब आ, ये हमारे से कभी मतलब उस तरह से टूटे नहीं। और अब जब इनको हवा में उछलते देखा किसानों ने, जिस तरह से इनको मतलब नहर में फेंक दिया, उधर फेंक दिया, तो इतना अच्छा लग रहा था कि हमें एक एक लेवल की मुक्ति सी महसूस हो रही थी कि एज सोशल एक्टिविस्ट भाइयों भी धज्जियाँ उड़ा दी मतलब इनके जो ये सारे वो हैं।
तो आ, मतलब ये तो किसान आंदोलन का एक संगठित कॉन्शियसनेस और उ, उनकी जो मिट्टी के साथ मिट्टी होके जो वो आ, मतलब काम करते हैं उनके शरीर जो हैं ये तो उनकी क्षमताएँ हैं जो इन सारी चीज़ों को भी झेलते हुए जो है आगे बढ़ गई। वरना जो haryana सरकार है उसने आ, आ, मतलब जिस तरह के मेजर्स मतलब लिए हैं आंदोलनकारियों के प्रति वो पूरी दुनिया के पैमाने पे उनकी निंदा हुई है और वो आ, मतलब बिल्कुल यूएनओ को इस चीज़ का नोटिस लेना चाहिए कि ब्लेटेंट ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है वो। एंड डेमोक्रेसी में what is right to protest अगर आप इस तरह से किसी को मतलब उसकी जान लेने के लिए आमादा हो जाते हैं क्योंकि वो आपसे अलग विचार रखता है इसी आधार पे तो ये तो बहुत ही खतरनाक चीज़ है हमारी डेमोक्रेसी के अंदर जो haryana सरकार ने जिसका उदाहरण पेश किया है।
अंतिम में एक सवाल, इस आंदोलन का भविष्य आप क्या देखती हैं? जैसे कि हम किसी से बात करते हैं तो हर कोई कहता है जो संयुक्त मोर्चा फैसले लेगा उस फैसले के साथ हम जाएंगे संघर्ष में, वो अपनी जगह। आप पैंतीस साल से आंदोलन, जन आंदोलन का हिस्सा हैं, अभी तक आपने जो इस आंदोलन को देखा, इसमें एक तो आपको क्या ऐसी नई चीज़ लगी जो आज तक के पिछले आंदोलनों में नहीं था, जो सामाजिक समाज को जिस तरह से एकजुट होता दिखा हमने, या जिस तरह से सरकार ने तोड़ने की कोशिश करी, या एक तबका जो खिलाफ दिखाने की कोशिश हो रही है। दूसरा, इसका भविष्य आप एक जन आंदोलन में शामिल कार्यकर्ता के तौर पर क्या देखती हैं?
जो इस आंदोलन की खासियत है एक, वो ये है कि ये हमारे समाज की जो मेन स्ट्रीम है, मुख्य धारा जो है, जो जिसको कहते हैं ना कि खेती बाड़ी हमारी मतलब आर्थिक तंत्र की रीढ़ की हड्डी है, तो वो मतलब उस मुख्य धारा का आंदोलन है ये, जिसके अंदर एक तरह की मतलब जीवंतता, जिसके अंदर एक खास लेवल की एग्रेसिवनेस और असर्शन जो है वो अलग जगह से आती है। अभी तक जो आंदोलन होते थे वो मजदूरों के, महिलाओं के, उत्पीड़ित लोगों के, मतलब उसमें आदिवासियों के, उसमें जो जिसको कहते हैं कि जेंडर बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन, हाँ लिंग, हाँ लिंग आधारित भेदभाव झेलने वाली कम्युनिटीज़ के, उनके मतलब आंदोलन ज़्यादातर पिछले लंबे अरसे से देखने को मिल रहे थे, जेपी मूवमेंट के बाद अगर वो देखा जाए तो। लेकिन ये एक मुख्य धारा का आंदोलन होते हुए इसने जो है मतलब एक ख़ास तरह की आंदोलन के अंदर गुणात्मक रूप से आगे की ऊर्जा जो है वो इसने मतलब पेश करी है। और इतना मतलब देश के संदर्भ में देखा जाए कि उस मेन स्ट्रीम का आंदोलन होते हुए भी जो चेतना का स्तर है, इसमें जो भागीदार हैं, ये इसकी लीडरशिप जो है, मतलब वो चेतना का स्तर बहुत ऊंचा है। लैंग्वेज देखिए आप, जो भी बोलता है, जो भी रिस्पॉन्ड करता, आदमी, औरत, बुजुर्ग, बच्चा जो है, वो कॉन्शियसनेस का लेवल बहुत ऊंचा है। और आप ये देखिए कि अभी तक कोई भी आंदोलन यहाँ पे होता था तो शहरों के अंदर जब आंदोलनकारी आते थे तो शहरों के लोग डरने लग जाते थे कि लूटपाट होगी, छेड़छाड़ होगी और एक तरह से मतलब अराजकता का आलम होगा। लेकिन इस आंदोलन ने जैसे मानवीय रिश्ते बनाए हैं, जिनके आसपास वो रह रहे हैं, जिन लोगों के पास, वो एक मतलब अलग लेवल का मानवीय रिश्ता है। और पर्सनली अगर मैं अपनी ऑब्जर्वेशन के आधार पे कहूँ, खुद हम जो haryana की महिलाएं हैं, हम ऐसे परिवारों में पल के आती है कि खुद हमारे जो बाप भाई भी जब घर में आते हैं तो आमतौर पे महिलाएं जो हैं वो पिछले वाले कमरा, सोफा जिसको बोलते हैं, उसकी तरफ वो होती हैं उस समय पे। और मतलब उसके बाद हम यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट्स में हमने नौकरियां की हैं, लेकिन अपने मेल फोक के साथ एक आंख में आंख मिला के एक आत्मविश्वास और भरोसे के रिश्ते के साथ जो बात करने की हिम्मत होती थी, वो कभी हमने बहुत ही मामूली देखा था उसका। आ, मतलब डरते घबराते नज़र चुराते ऐसे कम्युनिकेशन होता था। लेकिन इस आंदोलन के दौरान जब हम बॉर्डर्स पे जाते हैं, जहाँ पे किसान डेरा डाले हुए हैं, जब हम वहाँ पे मतलब उनके साथ इंटरेक्ट करते हैं तो वो हमारे मेल फोक के साथ मतलब हमारा जो रिश्ता है वो एक अलग लेवल का है, वो भरोसे का रिश्ता है। उसमें हम मतलब एक दूसरे को बहुत ही डिग्निफाइड जगह से देखते हुए बात करते हैं। और वो जो आंदोलनकारी महिलाओं को जो एक नीची लूज नज़र से जो देखने का एक रवैया होता था ना, अब वो नहीं है। अब वो जैसे हम चाहते हैं ना कि भी महिलाएं ज़्यादा मुश्किलों को आ, का सामना करते हुए, ज़्यादा विपरीत परिस्थितियों का सामना करते हुए वहाँ तक पहुँचती हैं बॉर्डर तक। अब वो जो विपरीत परिस्थितियों का सामना करने वाला इंडिविजुअल जो है, जो जो उसका क्लेम बनता है उस रिश्ते के अंदर, अब वो रिश्ता जो है वो उनकी नज़रों में वो रिश्ता होता है हमारे प्रति। और बहुत अच्छा लगता है वहाँ पे जाके। और सभी परिवारों की महिलाएं ये चाहती हैं कि भाई एक बार तो वहाँ पे ज़रूर जाना है, हमें ज़रूर मिलना है मतलब उनसे। तो बहुत लेवल्स पे ये जो आंदोलन है ये क्वालिटेटिवली दूसरे आंदोलनों से एक अलग तरह का आंदोलन है। और जहाँ तक इसकी सफलता का सवाल है, निश्चित रूप से जिस तरह का रजीम हमारे यहाँ पे है कि वो छल कपट और लटकाना, घुटने टिकवाना, इस तरह की स्ट्रेटजी से इसके इससे डील कर रहा है अभी तक जो है। इश्यू के पास चीज़ों को नहीं आने दे रहा। इश्यू से दूर चीज़ों को ले जाके वायलेंस का इशू बना के, कोरोना का इशू बना के, आतंक और खालिस्तान का इशू बना के मतलब उसको ना स्वीप अवे करना चाहता है, मतलब उस तरह का लग रहा उनका रवैया। इसमें हमें ये लगता है कि बहुत कॉन्शियसली, बहुत इंटेलिजेंटली जो लीडरशिप है इसकी, जिसने पहले भी बहुत मैच्योरिटी का परिचय दिया है अलग अलग लेवल पे, वो उस लीडरशिप को अब अपना जो इस आंदोलन का जन आधार एक तो थोड़ा व्यापक करने की तरफ कि जिसमें मतलब सब तबके खाद्य सुरक्षा की जगह से इस आंदोलन के साथ अपना रिश्ता बना के और उस तरह से मैदान में उतरें। बहुत कॉन्शियसली पिन पॉइंटेडली ये खाद्य सुरक्षा हमारी जो है और एक उपभोक्ता पे इस आंदोलन का क्या असर पड़ेगा, मतलब जो इसके मैदान के अंदर हैं उनसे डायलॉग कम होना चाहिए, जो मैदान से बाहर हैं और अनजानपने में भी सरकार के साथ खड़े हैं, असल में उन कम्युनिटीज़ को जो है उनके कंसर्न्स इसके साथ कैसे प्रभावित होंगे, मतलब यहाँ से उनके साथ डायलॉग में ज़्यादा जाने की ज़रूरत है, पर्चों के माध्यम से, बातचीत के माध्यम से ये सारे जो हैं। और इसके अलावा मतलब टारगेट फिक्स करने की भी ज़रूरत है कि मतलब चोट कहाँ पे मारनी है हमें, वो वो टारगेट भी फिक्स करने हैं। और उसमें मुझे ये लगता है कि एक तो जब वोट बैंक पे आप मार करते हैं किसी सरकार के, उसको ही समझते हैं, ये तो समझते ही वो फ्रेमवर्क है, इसके अलावा कोई फ्रेमवर्क इनके पास है ही नहीं आ, कि सरकार और नो सरकार, उसमें क्या घाटा नफ़ा है, घाटे नफ़े के हिसाब से ही चलते ये। तो वहाँ पे मुझे ये लगता है कि जो कॉरपोरेट, जो अंबानी अडानी, जो असल में बेनिफिशियरी फोर्सेस इसके पीछे खड़ी हैं, जो आ, उनके जो आर्थिक वो जो चल रहे हैं ना तंत्र, उनके ऊपर जब तक चोट नहीं मारेंगे बहुत जोर से, तो उनके मुनाफे कम नहीं होंगे, उनकी बिक्री कम नहीं होंगी, तो या फिर वो दूसरी जगह पॉइंट की मतलब ये लगती है कि वहाँ पे मार करनी चाहिए कि जैसे रिलायंस के आ, इनका बहिष्कार का आह्वान किया गया था, आ, जो फ़ोन्स हैं, जो उनके मतलब खेती बाड़ी से जुड़े हुए अलग अलग तरह के प्रोजेक्ट्स हैं, पेट्रोल पंप्स हैं, ये वो जहाँ जहाँ पे भी उनका रेजीम फैला हुआ है वहाँ वहाँ पे उनका बहिष्कार जो है वो बहिष्कार मतलब आ, और भी बहुत कुछ हो हो सकता है। ये मेरे <laughs> अपने दिमाग में ये चीज़ चल रही है कि ये दो टारगेट्स मतलब जो है पिन पॉइंटेडली अब आगे बढ़ने चाहिए। सफलता जो है वो इस रास्ते से होके आएगी। अभी अभी जो सरकार जो है इधर उधर करने की कोशिशें कर रही है, उसको फिक्स करने के लिए मतलब थोड़ी सी स्ट्रेटेजिक अप्रोच उसके साथ काम करना पड़ेगा। केवल उन्हीं किसानों को जो ऑलरेडी आंदोलन में है, उनको कितने जोशीले, कितने ज्ञानवर्धक मतलब भाषण देंगे, बातचीत करेंगे, बट अल्टीमेटली मतलब haryana के संदर्भ में अगर मैं बात करूं तो ट्वेंटी सेवन परसेंट मतलब फार्मिंग कम्युनिटी मेनली उसका हिस्सा मोबिलाइज्ड उस तरह से है इसके अंदर। तो बाकी बचा हुआ जो हिस्सा है पॉपुलेशन का, how to draw in those sections, वो फूड सिक्योरिटी वो जो है वो उसके ऊपर अभी फोकस की ज़रूरत है।
अभी हम जगमती की बातचीत से दो चीज़ें साफ हैं। एक तो इस आंदोलन का भविष्य इसके और व्यापकता पर निर्भर करता है। दूसरा, इन्होंने इस आंदोलन की जो विशेषता इनके बातचीत से समझ में आती है वो ये, जो ये समाज के जो बेहद जोड़ का, जो टूट का समाज था, जो पुरुष प्रधान समाज था, उसको आर्थिक मुद्दे होते हुए भी इसने सामाजिक बदलाव की तरफ एक कदम बढ़ाया है। हालांकि इसकी उम्मीद आगे क्या होगा, किस तरह से समाज उनको जो अभी दिख रहा है वही होता वो दिखेगा आगे, वो गर्व भविष्य के गर्भ में है। लेकिन अभी तक इस आंदोलन ने जो टूटे हुए समाज के जो हिस्से थे, महिला पुरुष में जो भेदभाव थे, उसको कम करता हुआ दिख रहा है। आगे के लिए आप देखते रहिए NewsClick. अभी के लिए बस इतना ही।